तो नेक्स्ट लेक्चर छे करण सूल पच्छी नो ओटाल्जिया एरू मोडन कॉर्लिलेशन अच्छे यंद आपड़ जो इसू के ओटाल्जिया नी अंदर सू डेफिनियेशन से कैर इतना के लोकलाइज कोज द्वारा थाए छे अत्वा तो पच्छी सेकंडरी रीफर्री को द्वारा पण थे थे सके छे उटाल्जिया पेइन इन द इयर तो क्या अए उप्रकार ना कान नो दुखा हो छे जे प्राइमरी पड होई सके छे के सेकंडरी प्राइमरी अटले के जैनू उदभवस्तान जैनू सोर्स ओफ ओरिजीन क्यांती होई कान माथी जोए काननी जे कान ना बहार ना एनाटोमिकल स्ट्रक्चर नी अंदर अत्वा तो फिजियोलोजीकल फंक्सनन नी अंदर कोई प्रकार नी एबनर्मालिटी आवे अनि एना कारणे जो पेइन थाए कान नी अंदर तो ये सेकंडरी ओटाल जिया नी अंदर आवसे जेमके इंपेक्टेड टीथ छे एना कारणे कान मा दुखाई छे साइनस जे शे बराए गया छे एना कारणे जे कान मा दुखाई छे टोंसिल इंफ्लाम थाया छे एना कारणे जे पेइन रिफर्सायु जे कान मा अथवा छो नोज थ्रोट अने फेरिंस नी अंदर कोई प्रक प्राइमारी ने सेकंडरी मा खाओ पड़ी के प्राइमारी इटले के जैनू सोर्स ओफ ओरिजिन कान नी अंदर छे तो यह ना कारणे कान मा दुखाए छे तो यह थाई क्यू प्राइमारी ओटाल जिया अनि सेकंडरी ओटाल जिया यह थाई कि जे कान ना बहार ना एनाटोमिकल स्ट्रक्चर नी पैतलोजी ना कारणे जे कान नी अंदर दुखाओ थाई छे केचे टीत छे नौस छे थ्रोट छे आ बदा स्ट्रक्चर नी अंदर कोई प्रकार नी पैतलोजी शल चाई अनि एना कारणे यह कान मा दुखाओ थाई यह अनि आपड़े कायो कैसू सेकंडरी ओटाल जिया कैसू तो आँ उटअल जिय थवाना कोज जेजे ए कान नी अंदर पन बया प्रकार नाहीं एकश्टरनाल एयर अने मिडल एयर जो एक्स्टरनाल एयर नी अंदर कुईप म्रकारनूँ फरंकल होये लेक्स होए मैं आपर रंभाविवाव और सब्छक्राइब कि दिक नेयुक को सब्छेंए और अपर पंगर ऊच्छेंग से अपर लेक्स पाला में अपर आओ-फ्री पर आशार ओडिक आइक्सिक राओ आँडिको लेक्स प्रेसर आउसे ये छे मिरेंजाइटिस से इंफ्लामिशन छे तर्बाद अए मिडल येर मिडल येर नी अंदर एक्टूट ओटाइटेस मिडिया ये ये सोयम छे इस्टे चे चेंट ट्यूब दू अब्स्ट्रक्शन इस्टे चेंट टूब जेचे ए नोजमा कूल अने त्या मिडल येर नी अंदर कोउज बंसे मिडल येर नुए कोउज बंसे कानना दूखाओ माटें चिरू सब्स्टे चेंट ट्यूब द्यूब द्यूब थाईब्ड परिवसिते अर्फ कप्षार बॉद्धते ही झेलेंगे शेश ङरे ambassador देखे आहीज खुग मेण DR ne तो आज इस इस मिडल एर ना कॉज ची तो एक्स्टरनल एर ना कॉज और मिडल एर ना कॉज तो मैं सामने दे डायरेक्ट एम पर लगी जगोज यह ना कॉज आटला दाखला तरीकिर फरंकल छे वेक्स छे एसो एम तो मैं जिटला पन कानना डिजीज याद हुए कि ज्यानी पैन था तो ऐल है इंफ्लामेशन छे और घ्णिश शे यह ओं आपने याटिज भर संदर कॉज एल परकेक रे महले देक्स पहांड़ार कीवाशली सकता खेनल दाता भी ही दता है रिफर करिये छे कि आई तू यह उस्पीटल ए परण तो रिफर करिये तो पेशनी सारवार थाइ बी ओस्पीटल इस रीते कि डूखाओ क्या थियो्टत है क्या प्यासओ जाई सब्स पिटल ने पर्ण तू रिफर थाई ने बीची जग्या यह ते पहुचियों छे स्ट्रक्चर काईक यह स्ट्रक्चर छे कि ये ते बे वर्गन ने जूड़े छे तो ये जुई आपने रिफर्ड क्वाजनी अंदर क्रेणियल नाव जे छे पांच पानम बनी ट्राइजेमिनल नाव जे छे ए डेंटल आने ओरल जे पैथोलोजी होए छे येना रिफर्ड पे पेइन होए छे ए जेशे लाई जाये छे ट्राइजेमिनल नाव कानमा बीजे एक छे ग्लासो फेरेंजेल नाव नव मा नमबनी नाव छे ए उरो फेरिंग्स ने बेजोत्र टंग येना जे छे रिफर्ड करेछे एलोंगेटे स्टाइलोड प्रोसेस जेशे एना पुन अथवा एपिक लोटीस नियंदर होए आने के ती याद राक्स हो तो आने यादर आपोमेटेक सिंपोल रीच छे अपर स्ट्रॉक्ट्चर वाइस निजे जवान पाच्मा नमबनी क्रिनियल नाव ट्राइजेमिनल नाव तो यह नियंदर डेंटल और अने उरल यह आवसे डेंटल प्लस ओरल लेवल उपर लेवल बन डेंटल प्लस ओरल ट्राइजेमिनल नाव शेकंड छे ग्लेसो फेरेंजल नाव यह नियंदर ओरो फेरिंग्स आईगियो तो ओरो फेरिंग्स आले आलेयर दी ओरो फेरिंग्स इले पाचनों भाग लेवल बन लेवल टू सेकंड लेयरंगी थर्ड लेयर मां एन्ती निचे जासूं वेगस ना वेगस ना वनी अंदर अपीग्लोटिस किसी सब्सक्रायरnor अजुनिचे अने इसोफेगस अने लेरिंग्स । अलीवल 1 नियंद रेंटाल ओर लेवल 2 नियंद अरी बेसलित तों इन ट्ग ओने श्याり बाके लेह पनिय आवसे लेवार टू नी अंदर आव से ग्लेस्यो फेरेंजल ना ग्लेस्यो फेरेंजल जीब ने याध राखु सो ओर फेरेंज लेफल टूनी अंदर आओ से अने टंग टंग ना बदा आई जैसे बेज़ोपे टंग अने श्टायवल बौस अरे तीजू लेयर छे वेकस लेवल थरी वेगस नावनू के जैनी यंदे एपिग्लोटीस, ओरोफेरिंग्स, स्वारी लेरिंगोफेरिंग्स, इसोफेगस, लेरिंग्स, आब दावसे के जियाना पेण जेशे रीफर्ण थाएशे कान नी अंदर, त्रोन लेवल याद आख्शो त्यार बाद जोईशू के C2, C3, स्पाइनल नाव जेशे यहनू पेण, सर्वाइकल स्पॉंडोलाइसिस अने सर्वाइकल स्पाइन नी कोई प्रकान नी इंद्री पाचर दी, ये पन कान नी तरप जेशे पेण रीफर्ण करी सके छे, अब ये उधाईँ के पेशन्ट आयू कोई प्रकाना लोकल कोज नथी, कोई रिफर्ण कोज नथी, कए नथी, छादा पेशन्ट परेशन्ट कही रएउछे, कि मने पेईन थायू हो जेण, कोई हो जेरों कोई कोई ना आ हो त्यारते साइकोजनीक कोई ज आप दर जेँ ऐनी जेचे कि अन ने प्रका आ मैना दवाना दिति ऊहे पन्द शता ऐने मटी क्यों है पर थे स्विकार बात आताई यार रेनी बौडी तेयाद ना होई यहनू मैंड जेशे स्विकार बात आताई ना होए क्या जाईए इटला माटे जेशे स्विडियो टेबलेट आवे जे आपने के तली करके लाक पेसं ने अंदगी थूछे जो हो इंफ्रा टेंपॉरल फोसा नंबर वाइस जह जो नंबर बन इंफ्राइब टेंपॉरल फोसा एला कि इंफ्रा-टेंपॉरल फोसा आई ओकन नंबर टू टेमजी पैफिशोओड यहा उसे मैंडिब्लो जोईट में पैफिशोड़ोजी में प्लस जी चेशे त्यार बाद नमबर थ्री म सर्वैकल स्पाइड पाच बाच बत फॉस्टि एंट इंप्राटेंपोरल फोसा त्यार बाद T JUBA चैनलों जीए स्पाई May स्पाईन टॉंसीलों फेरेंजैटीज निचे ली होसी यखर flown जे सुल स्पाईन जोईा स्पाईन जोई ते अम समय स्पाईन थुओं यॉजों से अलto दोंटल डीजिस यह वह दात्ती थोड़ा थोड़ा नजी कहीएशू पेरिको डंटल पची डेंटल पैसलोजी एक डेंटल यह त्यार पात जेशे नैजोफेरिंग्स नैजोफेरिंग्स मां यह बाचा और पैरा नाजल के जे पैरा नाजल साइनसिस छे नी अंदर कोई पड़ प्रकार नी जो पैसलोजी होए और यहना कारणे जो कानमा दुखाओ था तो होए तो यह रिफड़ ओटाल यह सोर्सिस नी अंदर आपशे तो काया काया जो इंट्र नाजल साइनसिस बदा जे शे रिफड़ फेरेंस रिफड़ जे शे ओटाल यहाना सोर्सिस छे कि जयानी अंदर पेंज जे शे रिफड़ थाए चे बीजिक यानी पैसलोजीने कानमा तो हाज आज आपड़े जोई के ओटाल यहा काननो दुखाओ चे प्राइमरी ने स्ट्रक्चर वाइस आपड़े याद राखे शे प्रामाणी याद राखो त्यार बाज सी टू सी थ्री स्पाइनल ना जोए कोज कि कई आप्रकाना डिजीज होए तो यहाने पेंज जे शे रिफड़ थाए शे कानी अंदर साइको जोनी कोज जोए कोई पड़ना होए तो स सीडियो टेबलेट आप ये शी अपड़े त्यार बाद रिफड़ ओटल या सोर्स इसने चार्ट जोए कि जैनी अंदर टोटल आठ जग्या होँछे कि जिया जे शे प्याथा जी सर जाए तो यहनों दूखाओ जे शे कान नी अंदर तमने रिफड़ थाई सके छे थैंक्य जोगी सपोर्ट करें थे बाद धन्यवाद जय जय बारत जय धन्यवंद्री